हेलो डिये सुडेंट्स कैसे हैं आप सभी आई होप की बुद अच्छे होंगे तो इस वीडियो में हम प्रशनावली 6.5 से कोशन नमर 12 को सौल करेंगे तो देखिए कोशन नमर 12 में से क्या कहा गया है दो खंबे जिनकी उचाईया 6 मीटर और 11 मीटर है तथा ये समतल भूमी पर खड़े हैं यदि इनके पात बिंदुओं के बीच की दूरी 12 मीटर है तो इनके उपरी सीरों के बीच की दूरी ग्यात कीजिए तो चलिए इसका सोल 12 मीटर का तो माल लेते हैं ये पहला खंबा है जिसकी उचाई 6 मीटर है और ये दूसरा खंबा है जिसकी उचाई 11 मीटर है और ये दोनों खंबे जो हैं वो समतल भूमी पर खड़े हैं और आगे हमसे कहा गया है कि इनके पात बिंदुओं के बीच की दूरी 12 मीटर है यान तो हमसे पूछा है कि इनके उपरी सीरों के बीच की दूरी क्या होगी तो देखिए ये पहला खंबा का उपरी सीरा ये हो जाएगा और दूसरे खंबे का उपरी सीरा ये हो जाएगा तो इनके उपरी सीरों के बीच की दूरी हमसे पूछी गई है यानि कि ये हमसे पूछा गया है ठीक है तो देखी हम ये कैसे बताएंगे इसके लिए क्या करेंगे हम कि यहां से हम क्या करेंगे कि इस तरह से बिल्कुल सीधी एक लाइन खीच देंगे ठीक है या फिर आप इसको लंब भी कह सकते हैं यानि कि हमने ये जो है इस पे लंग खीचा है इसलिए यहाँ पर 90 degree का कोण बनेगा तो I hope आपको इतना समझ में आ गया एक बार इसका हम नाम रख देते हैं यह A, यह हो जाएगा B, यह C, D और इस बिंदू का नाम देते हैं E अब देखिए यह हमारा A से लेकर B तक यानि कि जो A, B है वो 6 मीटर है तो इसके सामने यानि कि यहां से यहां तक यह जो E, D है यह भी 6 मीटर का ही होगा तो एक बार हम यहाँ पर इस तरह से बता देते हैं कि जो यह E, D है यह भी 6 मीटर का होगा इसी तरह से जो यह B, D है यह 12 मीटर है तो इसलिए इसके सामने ये जो A, E है ये भी 12 मीटर का ही होगा I hope आपको इसका reason भी पता होगा फिर भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ वैसे आपको लिखना नहीं है मैं आपको just knowledge के लिए बता देता हूँ देखिए हमारा जो ये खंबा है ये समतल भूमी पर है इसलिए यहाँ पर 90 डिगरी का कौन बनेगा ऐसे ये वाला खंबा भी समतल भूमी पर है इसलिए यहाँ पर भी 90 डिगरी का कौन बनेगा और ये जो है हमने लंब खीचा है CD पर तो यहाँ पर 90 है तो इस साइड यहाँ पर भी 90 होगा तो ये 90 ये और ये भी 90 तीनो 90 के हो गए तो ये चौथा जो है ये भी 90 खाई होगा ठीक है क्योंकि चारो कोणों का योग 360 होता है तो ये 390-90 हो गए तो ये सिर्फ 90 का बच्चा यानि कि हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा ये एक चत्रभुज बन रहा है A, B, D, E ये हमारा एक आयत या फिर इसको एक वर्ग कह सकते हैं तो इसलिए आयत के आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है इसलिए B, D जो है इसके सामने ये वाली भुजा है तो इसलिए ये 12 है तो ये भी 12 होगा ऐसे ही A, B जो है इसके सामने ये E, D है तो ये 6 है तो ये 6 होगा आई होप आपको समझ में आ गया अब हमें क्या करना है कि A, C ये इसका मान हमें पता करना है तो देखिए ये पूरा C, D जो है वो 11 मीटर का है और हमें पता है कि E, D जो है वो 6 मीटर हो गया तो C, E कितना बचा? 11 में से हम इस 6 मीटर को घटा देंगे यनि कि ये 5 मीटर का है C, E अब देखिए हमारा यहां पर त्रभुज A-C-E इस वाले त्रभुज को लेंगे हम और यह हमारा एक समकोंद तिरभुज होगा क्योंकि यहां पर 90 degree का कोंड है तो इसमें हमें ये वाली भुज़ा पता है ये वाली भुज़ा पता है हमें ये निकालना है यानि कि यह क्या है करण है तो इसका मान हमें पता करना है तो चलिए करते हैं सबसे पहले यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि जो AB है यानि कि यह जो है यह किसके बराबर होगा ED के तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ED अब जो AB है वो ED के बराबर है और यह किसके बराबर है 6 मीटर क तो यहाँ पर लिख देंगे 6 मीटर, यानि कि AB जो है वो 6 मीटर है, तो ED भी 6 मीटर का ही होगा, इसी तरह से हमने क्या किया है, कि जो यह CE है, इसका मान भी पता किया है, तो देखे CE, यह हमारा कैसे आया है, इसके लिए हमने क्या किया है, कि पूरे CD में से हमने माइनस कर दिय है इस ed को तो यह हमने यहां पर लिख दिया अब देखिए यहां पर हम लिख देते हैं c e बराबर cd कितना है यानि कि पूरा यह 11 मीटर है इसमें से माइनस कर देंगे ed को तो ed जो है वह 6 मीटर है तो 11 में से 6 गटाएंगे तो 5 बचेगा तो यह हो गया 5 मीटर यानि c e जो है यह 5 मीटर आ गया और इसके अलावा जो यह bी डी है यह बराबर है e के तो यह पर लिख लेते हैं b d बराबर a i और यह किसके बराबर है 12 में जो है कि जो इसमे कौन E है ये 90 डिगरी का है यनि कि ये वाला कौन तो अब हम इसमे पाइथा गोरस प्रमे लगा सकते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे पाइथा गोरस प्रमे द्वारा क्या होगा हमारा कि जो करण का स्क्वेर है वो बराबर होगा onion लंब का square प्लस अधार के square के तो कर्ण इसमें ये हो जाएगा AC तो यहाँ पर हम लिख देते हैं AC और इसका square किसके बराबर होगा लंब हम इसको ले लेते हैं CE को और आधार AE को ले लेते हैं आप चाहें तो लंब इसको भी ले सकते हैं और अधार इसको भी ले सकते हैं ठीक है तो लंब का square यानी CE का square प्लस अधार का square यानी AE का square. स्क्षाइर अब देखिये एजिये हमारा यह रहा 5 मीटर तो यह 5 लिख देंगे और也 स्क्षाइर प्लस in some हमें पता है यह रहा 12 मीटर तो यहां पर बारा लिख देंगे और इसका स्क्वेर अब देखिए AC का स्क्वेर बराबर 5 का स्क्वेर करेंगे तो 25 graphic स्क्वेर करेंगे तो 144 अब यहां से 25 और 144 को जोड़ देंगे तो 109 आएगा इधर ac aur और ये square को इधर लेके जाएंगे तो ये square root बन जाएंगा टिक है तो ए C का मान या जाएगा 119 का square root क्या होता है यानी कि 119 का वर्ग मूल तो ये होता है 13 यानि कि जो ये AC है इसका मान आ गया 13 और ये सारा मीटर में है तो ये भी मीटर में ही आएगा ठीक है तो AC का मान हमारा 13 मीटर हो गया तो ये हमारा आंसर है तो हमसे क्या पुछा गया था दोनों खंबों के उपरी सीरों के बीच की दूरी तो ये 13 मीटर है तो यहाँ पर हम अपना final answer लिख देंगे कि अतह उपरी 0 के बीच की दूरी 13 मीटर है तो इस तरह से हमने यहाँ पर लिख दिया तो यह हमारा question number 12 का solution complete हो गया I hope आपको अच्छे समझ में आ गया है अगर फिर भी कहीं कोई doubt है तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं मैं आपको समझा दूँगा तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like कर देना अपने दोस्तों के साथ भी share कर देना और अगर आप चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को subscribe करके बगल में जो bell icon आता है उस पे all notification पे click कर लेना ताकि next टूडियो जैसी upload की जाए उसका notification सबसे पहले आपको मिल जाए तो मिलता है फिर next question के लिए next टूडियो में धन्यवाद सबस्तों को